हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है सिंप्लीफाई। हमें सिंप्लीफाई करना है, क्या है? Four one upon three minus two three upon four plus five one upon six. हमारे किसमें दे रखे है? मिक्स फ्रैक्शन में दे रखा है। ये हमारा होल नंबर होता है, ये हमारा प्रॉपर फ्रैक्शन है, तो इसको हम कहते हैं मिक्स फ्रैक्शन। इसको हमें करना है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में। तो ये क्या होता है हमारा डिनोमिनेटर और होल नंबर आपस में क्या होंगे? मल्टीप्लाई होंगे। इट मीन्स क्या होंगे? थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, मीन डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई करेंगे फोर के। थ्री फोर से कितना होता है? ट्वेल्व। और वन को प्लस करते हैं, जो डिनोमिनेटर में उसको क्या कर देते हैं? प्लस कर देते हैं। ये हमारा कितना बन रहा है? थर्टीन। और डिनोमिनेटर हमारे यहाँ थ्री है तो यहाँ भी थ्री रहेगा। भाई माइनस का साइन है, माइनस का। अगेन ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे। भाई फोर की टेबल टू तक बोलो, फोर टू जा एट, एट में थ्री को प्लस करो कितना हो जाएगा? इलेवन हो जाएगा। और ये हमारा फोर, डिनोमिनेटर में जितना यहाँ है उतने ही यहाँ रहेगा। ओके, अब ये फाइव है, इन दोनों की टेबल बोलो भाई, सिक्स की टेबल फाइव टाइम बोलो, सिक्स फाइव से कितना होता है? थर्टी, और वन प्लस कर दो कितना हो जाएगा? Thirty one. अब हमारा ये हो गया इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन का मतलब है कि जहाँ हमारा न्यूमरेटर ऊपर वाला नीचे वाले से बड़ा होता है, numerator is greater than denominator, उसको हम कहते हैं इम्प्रॉपर। इसको हमें करना अब एडिशन। अब यहाँ देखो सब्ट्रैक्शन है ये एडिशन, लेकिन हम तब तक नहीं कर सकते जब तक कि हमारे क्या डिनोमिनेटर क्या ना हो जाए, सेम ना हो जाए। भाई यहाँ तो थ्री है, यहाँ फोर है, यहाँ सिक्स है। इनके डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए हम क्या निकालेंगे? L C M, least common multiply. Least common multiply का मतलब है थ्री फोर सिक्स के टेबल में सबसे पहले कौन सा नंबर आएगा, तो इसके लिए हम क्या करें, एलसीएम निकालेंगे थ्री फोर और सिक्स का। देखो भाई टू से जाएगा, थ्री के टेबल में जाएगा नहीं, फोर के टेबल में टू टाइम जाएगा, सिक्स के टेबल में थ्री टाइम जाएगा। अगेन यहाँ टू है तो टू से जाएगा, थ्री के टेबल में जाएगा ना, टू वन जा टू और थ्री में जाएगा नहीं। अब थ्री से दे दो one one one, two two जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व। ट्वेल्व वो नंबर है जो थ्री फोर और सिक्स के टेबल में सबसे पहले कॉमन आता है। ओके, अब हमें पता लग गया भाई हमारा एलसीएम ट्वेल्व है। अब पहला फ्रैक्शन देखो कितना है, थर्टीन अपॉन थ्री है। थ्री की टेबल मुझे ट्वेल्व तक बोलनी है भाई। ये जो डिनोमिनेटर में थ्री है उसकी टेबल हमें कहाँ तक बोलनी, ट्वेल्व तक बोलनी, या हम कह सकते हैं थ्री से हमें ट्वेल्व को क्या करना, डिवाइड करना। थ्री फोर से कितना आएगा, ट्वेल्व। कितने टाइम जा रहा, फोर टाइम जा रहा। ओके, मल्टीप्लाई करना जो न्यूमिनेटर में, कितना है न्यूमिनेटर में, थर्टीन। ये माइनस का साइन है, माइनस का सेम यहाँ होगा। फोर की टेबल ट्वेल्व तक बोलनी भाई, थ्री टाइम जाएगा, मतलब फोर का डिवाइड करना ट्वेल्व के साथ तो थ्री टाइम जाएगा, इंटू इलेवन। ये प्लस का साइन है, प्लस यहाँ कितना है, thirty one upon, oh sorry, six की टेबल बोलनी टू टाइम, कितने कितने टाइम बोलनी, सिक्स के, सिक्स की टेबल ट्वेल्व तक टू टाइम जाएगी, इंटू थर्टी वन। ओके, अब देखो ये मल्टीप्लाई कर दो, थर्टीन फोर से कितना होगा फिफ्टी टू हो जाएगा। माइनस का साइन है माइनस, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री और यहाँ थर्टी वन टू जा कितना हो जाएगा भाई सिक्सटी टू हो जाएगा। भाई टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, अपॉन में हमारा है ट्वेल्व। सबसे पहले हम प्लस प्लस वाले एक पहले करेंगे क्योंकि बॉडमास के अनुसार पहले क्या होता है प्लस होता है। देखो टू और टू कितना हो जाएगा भाई फोर हो जाएगा, फाइव और सिक्स कितना हो जाएगा इलेवन हो जाएगा, one hundred fourteen minus thirty three upon में कितना है ट्वेल्व। अब इसको माइनस कर दो भाई, फोर में थ्री गया वन, ओके, इलेवन में थ्री गया एट, और यहाँ कितना ट्वेल्व। ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, ये चाहे तो आप थ्री से काट सकते हैं इसको, और या यही हमारा आंसर हो जाएगा। और मिक्स में करना तो आपको ट्वेल्व से क्या करना है, एट्टी वन को क्या करना है, डिवाइड करना। तो ट्वेल्व सिक्स कितना होता है सेवेंटी टू होता है। भाई इलेवन में टू गया कितना बचेगा यहाँ नाइन बचेगा। तो जो हमारा अब क्या है हमारा जो हमारा रिमाइंडर होता है ये तो ऊपर आ जाता, जो हमारा डिनोमिनेटर कितना है ट्वेल्व यहाँ आ जाएगा और जो क्वांटिटी यहाँ सिक्स आ जाएगा। आप चाहे तो इसको काट सकते हैं, थ्री से कट रहा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो क्या आ जाएगा सिक्स थ्री अपॉन फोर हमारा क्या आ जाएगा आंसर हो जाएगा। पर ये भी आंसर सही है। ओके, ऐसे हमारा सेकंड इसमें पी पार्ट देखेंगे हम कितना है four one upon four minus two three upon eight plus three one upon three है। भाई इसको पहले फोर फोर जा six in one seventeen upon कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, माइनस एट टू जा सिक्सटीन और थ्री कितना हो जाएगा नाइनटीन, नाइनटीन अपॉन एट हो जाएगा। थ्री थ्री जा nine one ten, ten upon कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा। एलसीएम ले लो फोर एट और थ्री का एलसीएम, क्योंकि डिनोमिनेटर हमें क्या करना सेम करना है। भाई टू से जाएगा टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, थ्री में जाएगा नहीं, टू से जाएगा टू वन जा टू, टू जा फोर और थ्री, टू वन और ये थ्री और थ्री वन जा थ्री, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। तो ट्वेंटी फोर हमारा क्या आ गया एलसीएम आ गया। मीन्स कहने का मतलब है ट्वेंटी फोर वो नंबर है जो फोर एट और थ्री के टेबल में सबसे पहले कॉमन आता है। फोर की टेबल ट्वेंटी फोर तक बोलो, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर इंटू सेवनटीन ये वाला माइनस है माइनस, ओके। एट की टेबल ट्वेंटी फोर तक थ्री टाइम इंटू नाइनटीन, ये नाइनटीन प्लस थ्री की टेबल में हमें ट्वेंटी फोर तक बोलना है, तो थ्री एट जा कितना होता है ट्वेंटी फोर इंटू कितना हो जाएगा टेन। अब सेवनटीन सिक्स जा सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, सिक्स वन जा सिक्स और four ten, one hundred ten minus nineteen three जा फिफ्टी सेवन, और ये कितना हो जाएगा एट टेन जा कितना हो जाएगा एट्टी अपॉन में ट्वेंटी फोर। भाई बॉडमास के अनुसार पहले क्या होगा प्लस होगा, तो कितना हो जाएगा वन हंड्रेड एट्टी टू हो जाएगा, वन हंड्रेड टू और एट्टी, वन हंड्रेड एट्टी टू और minus fifty seven upon twenty four. भाई ट्वेल्व में से सेवन गए कितना बचेगा फाइव बचेगा, यहाँ बचा सेवन, सेवन में से फाइव गया टू, यहाँ वन अपॉन ट्वेंटी फोर। तो ये हमारा आंसर हो गया। ओके, चाहे आप इसको मिक्स में कर सकते हैं, इससे इसको डिवाइड कर देना। ओके, तो ये हमारा क्या हो गया आंसर हो गया।